वेरी वेरी गुट मॉर्निंग कैसे आप सभी उम्मीद करते हूं आप सभी बहुत ही जाता अच्छे होंगे तो यहां पे मेरे व्लॉग के शुरुआथ हो रही है मॉर्निंग की टी टाइम से तो बस यहां पे में ब्रेड को तवे पे अच्छे से से शेक लूंगी लगा कर त आपने चैनल को अभी दख सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को कर लिजे सब्सक्राइब और गंटी का इकन को दबाना बिल्कुल मत भूलेगा उससे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आएंगे और साथी साथ अगर आपको वीडियो थोड गर्मा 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 तो चाई चाई पीने के बाद हम आप आजाते हैं अपने जो डेली का मॉर्निंग का रूटीन होता है वो करने के लिए तो हैंबे मैंने कपड़े दोने के लिए मशीन लगा रखी थी तो कपड़े दो रह थी तो मैंने बैट शीट भी चेैंजiously कर दी और दूसरी बैट शीट इसके पास एक जैसी दो बैट शीट हैं और दो बैट शीट है जिसमें से एक मुझसे प्रेस से जल चुकी है तो अब एक ही बची है मेरे पास वो वाली बैडशीट तो बच यहां बैडशीट लगा लोगे और बाहर उधर मैं कपड़े भी साथ के साथ वाश करती रहूँगी तो मेरे कपड़े दोने का काम और बैडशीट वगएरा सारे काम फिनिश हो चुकाता बलकि अब तक मैंने अपनी वीडियो भी अपलोड कर चुकी हूँ और अगर आपने नहीं देखे तो मेरे चैनल पर जाके देखे और उसके बाद मैं दुफैर की खाने की तेयारी कर रही हूँ आटा उगेरा में सुभा ही लगा के रख देती हूँ और उधर मैं सबजी गरम कर रही हूँ और इक्या केता है इधर मैं रोटी बना लूँगी तो आप यह आजाए गर्म गर्म खाना खाएंगे तो आप बना खाएंगे तो जी यहाँ पे अब यह मैंने खाना वगरा बना दिया अब यह जो टाइम है यहाँ के शाम के साड़े चार पांच बजे का टाइम है और यहाँ पे मैं बाल वगरा कॉम कर रही हूँ और उसके बाद मैंने एक से दो रील बनाई थी अगर आपने मुझे इंस्ट्राग्रम पे फॉलो नहीं क्या है तो आप मुझे इंस्ट्राग्रम पे फॉलो कर सकते हैं थोड़ी बहुत रील बनाने के बाद अब हम आजाते हैं किचन में अपने रात के खाने की तैयारी करने क्योंकि उसके बाद मैं थोड़ी देर के लिए इवनिंग और शट पे जाती हूं गूमने के लिए और यहां पे मैं बनाने वाली हूं आलू की सूखी सी सबजी तो बस आलू वगयरा कट कर लूंगी टमाटर और प्याज वगयरा भी कट कर लूंगी कर दो आए तो मैंने सब्जी को तड़का लगा दिया है बस आलू और इसमें डाल दूंगे और हमारी सब्जी बनके तियार हो जाएगी और सिंपल सी सब्जी है तो आपके साथ क्या डिटेल में मैं बताती क्योंकि आप तो मुझसे विला जवाब खाना बनाते होंगे तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि मैं अपने व्लोग में और क्या क्या इंकलूड करूँ क्योंकि आप चुब कमेंट करते हैं मुझे सजेशन देते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है तो यह जी गूजरू का या गूजरी का फेमस होता है ओना तो हमारे में ओना अब तो कोई नहीं ओड़ता है पर अभी अब देहात साइट चले जाओना तो अभी ओना जाता है मैंना आज बहुत मैंने प्रैक्टिस करी यार गूजरी डांस करने की मुझसे हुआ ही नहीं काई पर हो जावे लूग मेरे साथ वीडियो शेयर करता है तो यहां पर पिन अप कर लिया जाता है या मैं पिन तो नहीं कर ली इसको इस तरीके से थोड़ा हटक करने होती हूँ और इस तरीके से यह हमारे गूजरियों में होता है गूजर में होता है क्या बोल भी बता नहीं है आप समझ जाओ बस ओना इस तरीके से वोड़ती हैं गूजरियों ना और उनकी अंगूठे ज्यादा जिलते हैं गूजरिय डांस में करते करते हैं और एक पैर कुछ ज्यादा चलता है तो मुझे बिल्कुल भी गूजरिय डांस नहीं आता है एक्शुल मुझे डांस आता ही नहीं है तो थोड़ा जैसे शादी भ्यामें होता है न तो फ्रेंड्स तो यह हमारा ओनना और आपको हर गूजरी के पास एक आदा ओनना तो मिल ही जाएगा कैसी लग रही है मैं ओनने में कमेंट करके जलूर बताईएगा पहली बार ओड़ा है मैंने अन कैमरा ओनना मतलब व्लॉग में मैंने अपनी हाइप उसमें इन स्रीर्स में भी मैंने ओड ओननना ओडनना अरे क्या है वो कुछ ऐसे करके सौंग है ओड ओड ना करके घुमगर ते चान से चले गूजरी जिसको कहवे वो शेरिस कुछ ऐसे करके वो सौंग है मुझे याद नहीं है तो उसमें मैंने ओनना ओड के पुरिल बनाई है तो आप मुझे इंस्टेड़्राम पर फॉलो कर सकते हैं कर आपने नहीं किया मैं तो कहसे लगा मेरा यह और ना कमेट करके जरूरी बताना इसी तरीके से ओड़ते हैं चाहिं में और मेरी मामी और अभी तो इस तरीके से और और चलती है गूजरी तो इसी तरीके का पहनावा पहनती है और पहने को इतनी होती है और पहले पहना जाता है और पहले पहना वह इतने मोटे मोटे क्या बोलता है गडूले बोलते क्या कुछ ऐसे कहते हैं वह पहन देए तो आज का मेरा व्लॉग आपको कैसे लगा कमेंट करके जब पताना है या नि बाते बहुत जादा हो जाएंगी झाल